Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal एंड आज डेली current affairs में जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है वो है country of origin made mandatory on GeM. तो जो GeM आपका सिस्टम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंड गवर्नमेंट ऑफ स्टेट्स का भी, जिसके अंदर कोई भी सामान अगर किसी सरकारी दफ्तर में खरीदना है तो आपको उस e-Marketplace से खरीदना पड़ता है। उसके अंदर country of origin को जो है मैंडेटरी कर दिया गया है। तो अब इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, country of origin क्या होता है, GeM सिस्टम क्या है और इस पॉलिसी को लाने का क्या महत्व हो सकता है, क्यों हम इस पॉलिसी को लाए हैं एंड किस तरह से ये हमारी इकोनॉमी को बूस्ट करने में हेल्प करेगा। तो ये जी एस थ्री का पार्ट है, इकोनॉमी से रिलेटेड है, प्लस प्रीलिम्स में भी आपको इस यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि आप लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। साथ ही आप मुझसे Telegram पे जुड़ सकते हैं। मेरा Telegram ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी और मेरा Telegram चैनल है अनिकेत सर और ये Unacademy का Telegram चैनल है। ये Unacademy का समिट 2020 हो रहा है, इसके बारे में कुछ जानकारी है जो तीन दिन 26, 27 और 28 जून को आपको 56 टॉक्स और पैनल डिस्कशंस होंगे, जिसके अंदर 56 आइकॉनिक स्पीकर्स आएंगे, जैसे कि आपके शशि थरूर जी हो गए, किरण बेदी जी हो गई, कपिल देव, एक्स प्रेसिडेंट हमारे प्रणब मुखर्जी, राजकुमार राव, जयराम रमेश जो कि इकोनॉमिस्ट भी हैं और एमपी भी हैं, एंड इसी तरीके से और बड़ी बड़ी हस्तियां जो हैं वो आप लोगों को जो है मार्गदर्शन करेंगी। तो ये बहुत अच्छा इंटरैक्टिव आपका सेशन होने वाला है, इसको आपको ज़रूर अटेंड करना चाहिए। एंड सबसे बड़ी बात, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आपको डायरेक्टली Unacademy की साइट पे जाके इसके लिए रजिस्टर कर सकते हो। इस सेशन को लगाने के बाद आपको पता चलेगा कि आपको यूपीएससी क्यों करना चाहिए, किस तरह से आप प्रिपेयर कर सकते हो और Unacademy किस तरह से आपकी हेल्प कर सकता है। और इसके जो कुछ पॉइंट्स हैं वो हम वीडियो के एंड में भी देखेंगे। एंड इसके बाद आप किस तरह से लीडर बन सकते हैं, अगर आप फेल हो गए हैं तो आप आफ्टर फेल फेलियर को एज अ स्टेपिंग स्टोन कैसे ले सकते हो, एक सीढ़ी की तरह उससे आगे कैसे बढ़ सकते हो। एंड इसके अलावा भी 34 के करीब आपकी वर्कशॉप्स और डिस्कशंस होंगी, तो बहुत ही इंटरैक्टिव और बहुत ही अच्छा आपके लिए एक्सपीरियंस रहे। So GeM stands for Government e-Marketplace, a special purpose vehicle for uh, under the Ministry of Commerce and Industry has made it mandatory for sellers to enter the country of origin while registering all new products on GeM. यानी कि अगर आप कोई भी सामान किसी गवर्नमेंट ऑफिस में भेजना चाहते हैं तो आपको अपने प्रोडक्ट्स की लिस्टिंग करनी होती है Government e-Marketplace के ऊपर। एंड अब अगर वहाँ पे आप आ, कुछ भी ऐड करना चाहते हो, अपना नया प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हो, तो उस केस के अंदर आपको country of origin लिखना है, यानी कि वो जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ से आया वो भी आपको लिखना पड़ेगा। और ये किसके अंदर आता है, Ministry of Commerce and Industry के अंदर ये ऑर्डर आता है। GeM has taken significant step to promote Make in India and Atmanirbhar Bharat initiatives. तो अभी लॉकडाउन के बाद हमने देखा था कि आत्मनिर्भर भारत की हम बात करते हैं कि हमें जो इंपोर्ट्स हैं उसको रिड्यूस करना है और अपने सारे के सारी जो नीड्स हैं वो डोमेस्टिकली पूरी करनी है, ताकि हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री फ्लरिश हो सके और अल्टीमेटली इकोनॉमी बूस्ट कर सके, उस साइकिल के अंदर आ सके।
प्लस इससे Make in India का इनिशिएटिव भी बढ़ेगा क्योंकि आपके लोकल जो प्रोडक्ट्स हैं उनको प्रेफरेंस मिलेगी। Indication of local content, GeM has enabled a provision for indication of the percentage of local content in the product. और हर एक प्रोडक्ट के अंदर कितना लोकल सामान इस्तेमाल किया गया है उसके लिए भी एक चेकमार्क आ जाएगा, तो उसमें भी परसेंटेज देखी जा सकती है कि कितना परसेंट जो सामान है वो लोकल है। Country of origin as well as local content percentage are visible for all items in the market place. मतलब कि अगर आपने कोई भी सामान खरीदना है, सपोज करिए कोई कार किसी ऑफिस में खरीदनी है तो उन्होंने स्विफ्ट डिज़ायर देखी, अब वहाँ पे ये भी लिखा आएगा country of origin क्या है, कि या इंडिया में बनी है या नहीं बनी है, और उसके बाद लोकल कंटेंट में आएगा कि इसके अंदर जो सामान इस्तेमाल हुआ है वो इंडिया से है या इम्पोर्टेड है। तो ये सब चीज़ें आपको दिखेंगी। Make in India filter, the new filter has been enabled so the that the buyers can choose the products and buy only those products that have minimum 50% local content criteria. Again जैसे आप अमेज़न पे कुछ सर्च करते हो तो वहाँ पे आपको प्राइसेस का ऑप्शन आता है, रिलीवेंस का ऑप्शन आता है, पॉपुलैरिटी का ऑप्शन आता है एंड सो ऑन। तो इसी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की साइट पे, Government e-Marketplace की साइट पे Make in India का फिल्टर आएगा, जहाँ से आपको मिनिमम दिख जाएगा कि 50% जो कंटेंट है वो मेड इन इंडिया है या नहीं है, लोकल कंटेंट है या नहीं है, एंड वही प्रोडक्ट्स जो है वो डिस्प्ले होंगे। इससे क्या होगा कि जो गवर्नमेंट में ऑफिसर्स हैं जिनके लिए कोई भी सामान खरीदना है या ऑफिसर्स के लिए कोई इंफ्रास्ट्रक्चर खरीदना है एंड सो ऑन, तो वहाँ पे हमारे जो लोकल कंटेंट है उसकी बढ़ोतरी होगी। They can also switch on the Make in India filter to see the products that match the preferences of local content. Promotion of Make in India initiative, तो सबसे बड़ा सिग्निफिकेंस इसका क्या है कि Make in India को प्रमोट करेगा। Since its inception GeM has continuously worked towards promotion of the Make in India initiative. तो GeM जब बनाया गया था तो Make in India के ही प्रोडक्ट्स को प्रूव करने के लिए, इंप्रूव करने के लिए, जो भी सामान आ, हमारा लोकल सामान है वही ऑफिसर्स में जाए, गवर्नमेंट तो कम से कम वही परचेजर करेगी, गवर्नमेंट भी बहुत बड़ा परचेजर है किसी भी तरह के प्रोडक्ट का, तो इसीलिए उसको बनाया गया था एंड उस चीज़ को ये प्रमोट अच्छे से कर पा रहा है। एंड ऑफ कोर्स अब इसके अंदर जब आपका country of origin आ जाएगा तो उससे और ज़्यादा चीज़ें आसान हो जाएंगी। Entry of small local traders, again ये बहुत बार आरोप लगता था गवर्नमेंट के अंदर कि बहुत ज़्यादा करप्शन है, तो जो ऑफिसर्स एम्पावर्ड हैं, जो भी फाइनेंसेस रिलीज़ करते हैं, वो अपने मर्जी के कमीशन ले लेते हैं प्राइवेट पर्सन से और सामान ले लेते हैं महंगा, जिससे कि गवर्नमेंट को नुकसान होता है। तो वो सब चीज़ें इससे बंद हो गई क्योंकि एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम बन गया जहाँ पे जो स्मॉल ट्रेडर है, स्मॉल लोकल सेलर है, वो भी पब्लिक प्रोक्योरमेंट में अपना हिस्सेदार दे सकता है, क्योंकि उस वो अपना प्रोडक्ट जो है वो लिस्ट करेगा और जो लोएस्ट प्राइस पे प्रोडक्ट होगा वो आपके पास पहुँच जाएगा। While implementing Make in India and MSME purchase preference policies, Government of India in true sense. उसके बाद आता है आपका transparency and cost effective procedure. तो again GeM enable quick, efficient, transparent, effective system, specially when government organisation requires products and services urgently to fight against Covid. तो ये मैं आपको बता चुका ट्रांसपेरेंसी कैसे है, क्योंकि आपके पास सब कुछ ब्लैक एंड वाइट के अंदर है, सारे ऑर्डर्स ऑनलाइन हो रहे हैं और लोएस्ट प्राइस जो आपकी बिडिंग आ रही है उसी को आप परचेज कर रहे हो। प्रमोशन ऑफ आत्मनिर्भर भारत, तो अब जो हम आत्मनिर्भर भारत पॉलिसी लाए हैं उससे भी कोविड नाइन्टीन के अंदर जो इकोनॉमी डाउन हुई है वो भी सारी ठीक हो जाएगी। सो अगेन इससे सेल्फ रिलायंस बढ़ेगा और जो स्मॉल हमारे मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको भी बूस्ट मिलेगा।
GeM के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। It is a one step national public procurement portal to facilitate online procurement of common use goods and services required by central and the state government departments, organizations, public sector undertakings. तो जैसा मैंने आपको बताया, गवर्नमेंट में कहीं पे भी किसी भी तरह की गुड्स चाहिए हो, सर्विसेज चाहिए हो, तो वो GeM से ही ली जाती हैं। तो ये एक वन स्टॉप सोल्यूशन बन गया है। आप इसको अमेजॉन की तरह से रिलेट कर सकते हो, ये गवर्नमेंट का अमेजॉन बन गया है। It was launch in 2016 to bring transparency and efficiency in the government buying process. तो इसको 2016 में लॉन्च किया गया था ताकि ट्रांसपेरेंसी आ सके, जो गवर्नमेंट की परचेजिंग है उसमें जो करप्शन है वो कम हो सके और एफिशिएंसी भी आ सके। It operates under the Ministry of Commerce and Industry. GeM किसके अंदर आता है? Ministry of Commerce and Industry के आता है। इसको भी हमने अभी देखा था, ये आपको याद रखना है, ये फैक्ट आपको prelims में पूछा जा सकता है। The procurement of goods and services by the ministries and central public sector enterprises is mandatory goods and services available on GeM. तो मतलब जो भी मिनिस्ट्रीज़ में सामान जाना है या सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस में सामान जाना है वो तो मैंडेटरी है कि वो GeM के अलावा कहीं और से खरीद ही नहीं सकते। और प्रैक्टिकली आप देखोगे तो सारे स्टेट गवर्नमेंट्स भी इसको फॉलो करते हैं और सारे स्टेट गवर्नमेंट्स भी GeM से ही सामान खरीदते हैं। It also provides the tool for e-bidding and reverse e-auction to facilitate government users to achieve best value for their money. इसके अंदर ई बिडिंग वगैरह का भी सामान होता है, ऑब्जेक्शंस होते हैं एंड पूरा ऑक्शन की तरह का सिस्टम भी बनाया गया होता है। तो जो भी लोएस्ट बिड में आपको बेस्ट प्राइस बेस्ट क्वालिटी दे रहा है वो चीज़ आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो गवर्नमेंट को वैल्यू फॉर मनी इसमें मिल जाता है। At present GeM has more than 15 lakh products, 20,000 services and 40,000 more government buyer organizations. तो 15 लाख से ज़्यादा प्रोडक्ट्स यहाँ पे लिस्टेड हैं, 20,000 से ज़्यादा सर्विसेज लिस्टेड हैं और 40,000 जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो यहाँ पे खरीदार हैं। So with this we have completed the topic of GeM. And आपको इसके अंदर याद रखना है country of origin का भी एक नया फिल्टर ऐड हो गया है, जिससे हम कोविड के अंदर जो इकोनॉमी डाउन हुई है उसको बढ़ा सकते हैं, Make in India स्कीम को बढ़ा सकते हैं और आपकी जो डोमेस्टिक जो लोग हैं, मैन्युफैक्चरर्स हैं, उनको भी इंकरेज कर सकते हैं। So with this we have completed the topic. I hope आपको अच्छा लगा होगा। Thank you for watching. हमारे तीन नए बैचेस शुरू हो रहे हैं ट्वेंटी सेकेंड जून से, जिसको आप एनरोल करा सकते हो अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो। ये बैचेस आपको मल्टीपल लैंग्वेजेस में मिल जाएंगे। तो अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं लेकिन हिंदी में चीज़ें समझते हैं तो आपको बायलिंगुअल बैच मिल जाएगा, हिंदी ओनली बैच मिल जाएगा हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए, और इंग्लिश ओनली बैच मिल जाएगा जो कि सिर्फ इंग्लिश में कंफर्टेबल है। प्राइसेस आप देख सकते हो, अगर आप 24 मंथ्स का प्लान लेते हो तो आपको 67% डिस्काउंट मिल जाता है एंड एडिशनल 10% डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग the code ANI7। तो आपका टोटल अमाउंट 57,600 बनता है। एंड सिमिलरली अगर आप 12 मंथ्स का प्लान लेते हो तब आपको 54% डिस्काउंट मिल जाता है, प्लस आपको 10% एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा यूजिंग the code ANI7। अब आपको ये प्लान क्यों अडॉप्ट करना चाहिए उसके बारे में कुछ एडवांटेजेस देख लेते हैं।
तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने favourite teacher से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी उस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कम्प्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे रियल टाइम इंटरेक्शन है टीचर्स के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज डाउट सेशंस ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे।
इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड PDF भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन PDF फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपके एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड ANI7। तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और प्लस टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल रहा है यूजिंग द कोड ANI7। तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.